जी हाँ बच्चों, हम लोगों ने single membrane bound cell organelle को कंप्लीट कर चुका है। आज मेम्ब्रेनलेस बॉडी का, माइक्रोबॉडीज़ का <clears throat> study करेंगे। सबसे पहले राइबोसोम्स आता है, membraneless smallest membraneless cell organelle में। तो हेडिंग रहेगा हमारा first membraneless microbodies ribosome. Ribosome membraneless smallest cell organelle है। कैसा ऑर्गेनेल है? स्मॉलेस्ट मेम्ब्रेनलेस सेल ऑर्गेनेल है। सबसे छोटा membraneless cell organelle, membraneless, membrane नहीं होता है, स्मॉलेस्ट इन साइज होता है, स्मॉलेस्ट इन साइज होता है, but more in number per cell होता है, है ना। Smallest in size but larger in number, more in number per cell होता है। छोटा छोटा होगा तो एक बाउंड्री वॉल में ज़्यादा नंबर्स में होगा, कहने का मतलब यह है। स्मॉलेस्ट इन साइज होगा but more in numbers per cell होगा। एक सेल में राइबोसोम्स नंबर में ज़्यादा होंगे क्योंकि छोटे साइज़ का है। एक क्वेश्चन यहाँ पे अराइज होता है, ये तो राइबोसोम्स की बात कर रहे हैं। Ribosomes membraneless smallest cell organelle है। कैसा cell organelle? Smallest membraneless cell organelle ribosome है। एक और क्वेश्चन के थ्रू हम लोग सेल ऑर्गेनेल्स को मेंशन करेंगे। यहाँ पे the smallest membrane bound cell organelle, the smallest membrane bound cell organelle is, यहाँ पे हम लोग <clears throat> lysosome को राइबोसोम को नहीं बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे मेम्ब्रेन लेस नहीं है, मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल है। मेम्ब्रेन से घिरा हुआ स्मॉलेस्ट जो होता है वो क्या होता है? लाइसोसोम होता है। तो आंसर पे यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे? लाइसोसोम। हो सकता है कंफ्यूज कराए क्वेश्चन में, मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल पूछ दे, ध्यान से मेम्ब्रेन लेस पूछ दे। मेम्ब्रेन लेस सेल ऑर्गेनेल अगर पूछेंगे तो वो हमारा राइबोसोम होगा, और अगर membrane bound cell organelle smallest में होगा तो वो क्या होगा? लाइसोसोम होगा। ये बातें हमें याद रखनी है। चलो डिस्कवर्ड के बारे में करते हैं। डिस्कवरी राइबोसोम्स का किसने किया? जनरल पॉइंट्स। <clears throat> तो discovered by Palade, Discovered by ribosome को डिस्कवर्ड किसने किया? प्लेड ने किया। सो कॉल्ड प्लेड पार्टिकल्स, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं? प्लेड पार्टिकल भी बोलते हैं। प्लेड ने डिस्कवर्ड किया तो प्लेड के नाम से इस राइबोसोम्स का नाम प्लेड पार्टिकल्स भी रखा गया। <clears throat> पहली बार प्लांट में रिपोर्ट किया गया किसके थ्रू? रॉबिन्सन और ब्राउन के थ्रू। रॉबिन्सन ब्राउन ने फर्स्ट टाइम प्लांट सेल में रिपोर्ट किया किसको? राइबोसोम को। तो ribosomes <clears throat> in plant first reported by Robinson and Brown. किसने किया? रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने। ये दो साइंटिस्ट था, प्लांट सेल में फर्स्ट टाइम रिपोर्ट किया, प्लांट सेल में first time reported by Robinson and Brown. Plant cell first reported by Robinson और ब्राउन ने। और ये रॉबिन्सन ब्राउन ने सबसे पहले किस में राइबोसोम्स को देखा? बीन के रूट सेल्स में। First seen in bean root cell. Root cell, bean बकला होता है, बीन के रूट सेल्स में इन्होंने क्या किया? राइबोसोम्स को फर्स्ट टाइम देखा। ये जो है इसको यूनिवर्सल सेल ऑर्गेनेल बोला जाता है। राइबोसोम्स को क्या बोला जाता है? Universal cell organelle. और क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये मैक्सिमम जगहों में पाया जाता है। Universal cell organelle, universal cell organelle. क्यों यूनिवर्सल सेल ऑर्गेनेल बोला जाता है? क्यों बोला जाता है? कुछ तो वजह होगा। यूनिवर्सली हर जगह पाया जाता है। That is common in कहाँ पे कॉमन पाया जाएगा ribosomes? <clears throat> Common in animal and plant cell both, animal and plant both. इसके अलावा प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स हर जगह पाया जाएगा, है ना। <clears throat> And both in Prokaryotes and eukaryotes, prokaryotes and eukaryotes दोनों जगह पाया जाएगा। एनिमल में भी पाया जाएगा, प्लांट्स में भी पाया जाएगा, प्रोकैरियोट्स में भी पाया जाएगा, यूकैरियोट्स में भी राइबोसोम पाया जाएगा। इसी वजह से इसको यूनिवर्सल सेल ऑर्गेनेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल सेल ऑर्गेनेल बोलते हैं, because plant body, plant cell, animal cell and prokaryotes and eukaryotes हर जगह पाया जाएगा। प्रोकैरियोट्स की अगर बात करें, इन प्रोकैरियोट्स की अगर बात करें तो प्रोकैरियोट्स में, इन प्रोकैरियोट्स कहाँ पाया जाएगा? प्रोकैरियोट्स में फ्रीली इन साइटोप्लाज्म। कहाँ पे पाया जाएगा प्रोकैरियोट्स में? फ्रीली इन साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में पाया जाएगा। यहीं पे <clears throat> eukaryotes की अगर बात करें, साइटोप्लाज्म में पाया जाएगा, on the surface of nuclear membrane पाया जाएगा एंड इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पाया जाएगा। तो यूकैरियोट्स में देखते हैं, इन यूकैरियोट्स में फ्रीली इन साइटोप्लाज्म पाया जाएगा, फ्रीली इन साइटोप्लाज्म। इसके साथ साथ on the surface of nuclear membrane, on the surface of nuclear membrane, NM कर देते हैं मैं। इसके साथ साथ on the surface of endoplasmic reticulum and nuclear membrane and यहीं पे कर देते हैं nuclear membrane and endoplasmic reticulum ER, ये हर जगह पाया जाएगा यूकैरियोट्स में। साइटोप्लाज्म में पाया जाएगा, on the surface of nuclear membrane पाया जाएगा एंड इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब पाया जाएगा। इसके अलावा also found in cell organelles, mitochondria और chloroplast, है ना, तो यहाँ पे भी राइबोसोम्स पाया जाएगा। बट वहाँ पे जो राइबोसोम्स होगा, हाँ सॉरी, प्लास्टिडियल राइबोसोम्स प्लास्टिड में अगर पाया जाएगा, chloroplast में जिसको प्लास्टिड बोलते हैं, प्लास्टिडियल राइबोसोम बोलेंगे, और अगर माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में पाया जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम्स बोलेंगे। ऑल्सो फाउंड इन, इसी के नीचे एक पॉइंट और लिख लेंगे, ribosomes also found in mitochondria and plastid, chloroplast. Animal cell होगा माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाएगा, प्लांट सेल होगा तो chloroplast में पाया जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया में जो राइबोसोम्स पाया जाता है उसको हम लोग माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Mitochondrial ribosome. और अगर chloroplast में पाया जाएगा तो इसको प्लास्टिडियल राइबोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Plastidial ribosome. इस तरह से प्लास्टिडियल राइबोसोम बोलते हैं। Also found in mitochondria, chloroplast. Okay, mitochondria में माइटोकॉन्ड्रियल राइबोसोम बोलेंगे, chloroplast में जो राइबोसोम होगा उसको प्लास्टिडियल राइबोसोम बोलेंगे। इस तरह से यूनिवर्सल सेल ऑर्गेनेल है, because animal cell, plant cell, prokaryotes, eukaryotes हर जगह पाया जाएगा, जिस वजह से इसको क्या बोलते हैं? Universal cell organelle. Chemical composition हम लोग देखेंगे। Chemical composition of ribosome, chemical composition ribosome का हम लोग देखेंगे। यहाँ पे बनावट, कंपोजिशन मीन्स क्या क्या केमिकल सब्सटेंस से बना हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, ये जो बना हुआ होता है कंपोजिशन इसका होता है राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स। किसका बना होता है? राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन का बना होता है। क्या बोलते हैं? राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन, आरएनए एंड प्रोटीन। और यहाँ पे जो आरएनए होता है राइबोसोमल आरएनए होता है, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स का बना होता है पार्टिकल्स। इसमें आरएनए आता है और दूसरा प्रोटीन वाला पार्ट आता है। दो कंपोजिशन होती है। आरएनए में आरआरएनए होता है, राइबोसोमल आरएनए, और प्रोटीन होती है। इस तरह से ये केमिकल कंपोजिशन होता है राइबोसोम का। <clears throat> यहाँ पे डायग्राम की अगर बात करें, physical structure of ribosome, physical structure में यहाँ पे पता चलेगा कि प्रोटीन कौन सा पार्ट है और राइबोसोम का आरएनए, जिसको हम लोग राइबोसोमल आरएनए है, दोनों से मिलके जो राइबोसोम बना है, कौन सा पार्ट प्रोटीन है, कौन सा पार्ट आरएनए है। तो यहाँ पे फिजिकल structure ऑफ राइबोसोम्स को मेंशन करेंगे। Physical structure of ribosome, यहाँ पे फिजिकल structure ऑफ राइबोसोम देखेंगे तो इस तरह से स्मॉलर सब यूनिट होता है और इस तरह से लार्जर सब यूनिट होता है। यहाँ पे टनल होती है, रास्ता होता है, पैसेज होता है। ये स्मॉलर सब यूनिट है, स्मॉलर सब यूनिट। इस स्मॉलर सब यूनिट को कैप बोला जाता है और ये लार्जर सब यूनिट है। इस लार्जर सब यूनिट को बॉडी बोला जाता है और में बॉडी बोलेंगे। और ये बॉडी और कैप को जोड़ने वाला, स्मॉलर और लार्जर, स्मॉलर और लार्जर को जोड़ने वाला, ये दोनों बॉडी, ये दोनों जो है अलग अलग नहीं दिख रहा है, एक लार्जर सब यूनिट है। लार्जर को और स्मॉलर को जोड़ने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, नेक वाला पोर्शन बोलते हैं, नेक। हमारी नेक जैसे बॉडी को, पूरे बॉडी को सर से मिलाता है, उस तरह से यहाँ पे स्मॉलर सब यूनिट को लार्जर सब यूनिट को मिलाने वाला कौन होता है, नेक होता है। तो इस तरह से ये जो पार्ट होती है अंदर लार्जर सब यूनिट के बीचों बीच, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टनल बोलते हैं, टनल बोलते हैं। इस टनल के थ्रू क्या होती है, प्रोटीन सिंथेसिस होती है और ये टनल के थ्रू साइटोप्लाज्म में रिलीज़ होती है। और ये जो ऊपर वाला पार्ट देख रहे हैं इसको ग्रूव बोलते हैं, ये ऊपर वाला पार्ट ग्रूव बोलते हैं। इसके अंदर इस तरह से, ये तो जो आउटर कवर दिखा रहे हैं एक्चुअली कवर नहीं होता है, प्रोटीन का एक एनवायरनमेंट होता है, आउटर एनवायरनमेंट, जिसको स्मॉलर सब यूनिट और इसको लार्जर सब यूनिट बोलते हैं। ये किसका बना होता है, प्रोटीन का बना होता है। ये पार्ट किसका बना होता है, प्रोटीन का बना होता है। ये बॉडी प्रोटीन का, और इसके अंदर इस तरह से राइबोसोमल आरएनए पाया जाता है, इस तरह से राइबोसोमल आरएनए पाया जाता है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, rRNA, ribosomal RNA. तो कंपोजिशन में हम लोग जो देख रहे थे आरएनए और प्रोटीन, ये प्रोटीन कवर है, है ना, और अंदर में जेनेटिक मटेरियल rRNA है। क्या है, राइबोसोमल आरएनए, इस तरह से। तो फिजिकल structure राइबोसोम्स का ये हो गया। केमिकल कंपोजिशन में ये हमारा आरएनए एंड प्रोटीन हो गया। तो ये राइबोसोम्स का फिजिकल structure है। कैसा बॉडी है, स्मॉल है, स्फेरिकल है, मेम्ब्रेनलेस डेंस बॉडी है, विथ टू अनइक्वल पार्ट, दो अनइक्वल पार्ट है, एक स्मॉलर सब यूनिट बोले हैं और लार्जर सब यूनिट बोले हैं, अनइक्वल पार्ट में।
ओके, तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे स्मॉलर सब यूनिट और larger sub unit. That means <clears throat> small spherical dense body है, मेम्ब्रेनलेस डेंस बॉडी है विथ टू अनइक्वल पार्ट्स। क्या है? स्मॉल है, स्फेरिकल है, स्फेरिकल है, मेम्ब्रेनलेस है, membraneless body, membraneless dense body बोलेंगे, डेंस बॉडी है ना, with two unequal parts, with two unequal parts, two unequal parts, दो अनइक्वल पार्ट्स है। एक स्मॉलर सब यूनिट जिसको कैप बोले हैं, स्मॉलर सब यूनिट जिसको हम लोगों ने क्या बोला है, कैप बोला है, और एक लार्जर सब यूनिट है जिसको हम लोगों ने बॉडी बोला है। और में बॉडी लार्जर सब यूनिट को बोलेंगे, कैप स्मॉलर सब यूनिट को बोलेंगे। तो अनइक्वल पार्ट है, स्मॉल है, स्फेरिकल है, मेम्ब्रेनलेस डेंस बॉडी है विथ टू अनइक्वल पार्ट्स है। स्मॉलर सब यूनिट स्मॉल साइज का होता है, larger sub unit larger size का होता है। यहाँ पे जिस तरह से डायग्राम में हमें नज़र आ रहा है, ये जो two sub unit of ribosomes है जनरली फ्रीली इन साइटोप्लाज्म रहता है, साइटोप्लाज्म में फ्रीली रहता है। Two sub unit of ribosomes, two sub unit of ribosome are generally are freely in cytoplasm, freely in cytoplasm. Cytoplasm में ये कैसा रहता है, फ्रीली एग्जिस्ट करता है। और जब प्रोटीन सिंथेसिस करना होता है तो ये कंबाइन होता है, स्मॉलर सब यूनिट और लार्जर सब यूनिट दोनों अलग अलग जगह साइटोप्लाज्म में एग्जिस्ट करता है। बट mRNA जब न्यूक्लियस से बाहर आता है, DNA mRNA formation होता है, mRNA nuclear pore के थ्रू बाहर आ जाता है साइटोप्लाज्म में, और फिर Mg concentration, Mg ion का कंसंट्रेशन लेवल जब ज़्यादा होता है, 0.001 m से ज़्यादा होता है, तो राइबोसोमल सब यूनिट का एसोसिएशन होता है, mRNA string पे पॉलीराइबोसोम्स का फॉर्मेशन करता है। तो two sub unit of ribosomes are generally freely in cytoplasm, free in cytoplasm, freely in the cytoplasm. Two ribosomal sub unit यहाँ पे जो कंबाइन होता है, कब होता है? जब प्रोटीन सिंथेसिस होना होता है। Two ribosomal subunit associated at the beginning of protein synthesis, associate होता है जब प्रोटीन सिंथेसिस होना स्टार्ट होता है, और डिसोसिएट होता है, अलग होता है at the end of protein synthesis. तो ये पॉइंट को हम लोग मेंशन करेंगे। Two ribosomal subunit associated, two ribosomal subunit associated, two ribosomal unit, two ribosomal subunit associated, two ribosomal subunit associated with the beginning of protein synthesis, with the beginning of protein synthesis, protein synthesis. जब प्रोटीन सिंथेसिस होना स्टार्ट होता है, बिगिनिंग होता है, तो ये क्या होता है? एसोसिएट होता है। कैसा होता है? एसोसिएटेड होता है। जब at the time of beginning of protein synthesis ये क्या होता है? राइबोसोमल सब यूनिट एसोसिएट होता है, एक जगह जमा होता है, है ना। और and again dissociated, and again dissociated at the end of protein synthesis, at the end of protein synthesis. Okay, तो <clears throat> and में क्या होता है? डिसोसिएशन होता है at the end of protein synthesis. ये पॉइंट को याद रखना है। एसोसिएशन कब होती है? जब प्रोटीन सिंथेसिस होना स्टार्ट होता है तो राइबोसोमल सब यूनिट क्या होती है? mRNA पे इस तरह से एसोसिएट होता है। Smaller sub unit larger sub unit associate होता है mRNA string पे इस तरह से। और जब प्रोटीन सिंथेसिस करना बंद करता है तो ये फिर से अलग हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। स्मॉलर सब यूनिट और लार्जर सब यूनिट इस तरह से अलग हो जाते हैं। एसोसिएशन और डिसोसिएशन कब होता है उस बात को हम लोग को देखना है। यहाँ पे एसोसिएशन और डिसोसिएशन Mg ion concentration पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, association and dissociation.
Association and dissociation. ये जो एसोसिएशन डिसोसिएशन होता है of ribosomal subunit, of ribosomal subunit association होता है और डिसोसिएशन होता है राइबोसोमल सब यूनिट का, are controlled by concentration of, are controlled by concentration of Mg ion concentration, Mg plus plus ion concentration, Mg ion concentration पे यहाँ पे डिपेंड करता है। कब एसोसिएशन होता है, कब डिसोसिएशन होता है। जब Mg ion concentration high concentration होती है तो एसोसिएट करता है राइबोसोमल सब यूनिट, और जब कंसंट्रेशन लो होता है तो ये फेवर करता है डिसोसिएशन। जब हाई कंसंट्रेशन होता है तो एसोसिएशन होती है, और जब लो कंसंट्रेशन होता है तो डिसोसिएशन होता है। ये दो फॉर्म्स होंगे, हाई कंसंट्रेशन और लो कंसंट्रेशन। हाई कंसंट्रेशन होंगे तो Mg ion का कंसंट्रेशन कितना हाई होगा, एबव 0.001 m mole, 0.001 मोल से अगर ज़्यादा होगा, हाई कंसंट्रेशन होगा, तो यहाँ पे फेवर करेगा एसोसिएशन को, then favour association. और यहीं पे लो कंसंट्रेशन होगी, that means below 0.00 mole, then favour करेगा डिसोसिएशन को, जुदाई जिसको बोलते हैं। ये मिलन है, ये जुदाई है। मिलन कब होगी? जब कंसंट्रेशन Mg ion का 0.001 से ज़्यादा होगा और जब बिलो होगा इतना से, सेम से, तो क्या होंगी, फेवर करेगा डिसोसिएशन, जुदाई होगी। That means dissociation at the end of protein synthesis होता है, association at the beginning of protein synthesis होता है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। कब प्रोटीन सिंथेसिस होती है? जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो प्रोटीन राइबोसोमल सब यूनिट एसोसिएट होता है, और जब प्रोटीन सिंथेसिस होना ख़त्म हो जाता है तो राइबोसोम का जो दो सब यूनिट है, अनइक्वल सब यूनिट, दोनों अलग हो जाता है। ओके, Okay, next point हम लोग देखते हैं, जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो 6 to 8 ribosomes mRNA string पे एक लाइन से अरेंज होता है, उसको हम लोग बोलते हैं पोलीराइबोसोम्स या फिर पोलीजोम्स या फिर इल्गाजोम बोलते हैं। During protein synthesis क्या होती है, 6 to 8 generally 6 to 8 ribosomes ये क्या होती है, एक लाइन से get arranged in linear fashion, in a linear fashion, linear fashion में अरेंज्ड होती है along the strength of strand of along the strand of mRNA, messenger RNA के अलोंग क्या होती है, 6 to 8 ribosomes linear fashion में अरेंज्ड होती है। Such group of ribosomes are called, such groups of ribosomes are called polysomes, polyribosomes, या फिर इसको बोलते हैं पोलीजोम, या फिर इसी को बोलते हैं इल्गाजोम। 6 to 8 ribosomes get arranged in a linear fashion along the strength of mRNA। किस तरह से ये mRNA strand है, इस पे 6 to 8 ribosomes इस तरह से अरेंज होती है, दोनों sub unit, smaller sub unit, larger sub unit, और क्या होती है, प्रोटीन सिंथेसिस होती है इस तरह से। इसी को बोलते हैं पोलीराइबोसोम या फिर पोलीजोम या फिर इल्गाजोम। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे प्रोकैरियोटिक राइबोसोम डिफरेंट किस तरह से होता है यूकैरियोटिक राइबोसोम से। तो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम यूकैरियोटिक राइबोसोम के बीच में हम लोग क्या देखेंगे, डिफरेंसेस देखेंगे। Okay, thank you.